हम लाते हैं Talk Shows और Unlimited Entertainment सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ हम लाते हैं Top News, आपके फेवरिट टॉक शोज और Unlimited Entertainment सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ वियूर्द वेरी वार्म, वेलकम डिस शोओ, मैं हूँ कामरान शाहिद लोद्रा में नवाज श्रीफ साहब का अदलिया बुखाले फौज बुखाले इदारे बुखाले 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 बुख कर गिए का सैकलोजिकल बेरियर एक लाग तेरा जार आठस ताइस वोट सवाल तो बनता है कि जराब अगर इतने पॉपलर है नवाज शरीफ साहब इतने करप्ट है इतने नाहल है इतने गौड फादर माफिय है तो किस तरह एक लाग तेरा जार वोट उनको पढ़ गया उस सी कर देख रहे हैं ताल तो उसका एक प्रैक्टिकल नमूना आपने देख रहा है कि लोजरा में एतसाब के नाम पे जो इंतिकाम है यूज का जवाब है अवामी रद्याम अलई है मेरा मुकद्मा अखवाम लड़ रहे है पाकिस्तानी के इंसों में कुछ होता तो फिर जिमि थो इस ते हमारा सुरा किया कराया जो है न पूसके पारी पिर जाए जो मुझसे इंतकाम ले रहे हैं वो उनसे भी ने जनों ने पहले बार BACK बगाया मुकद्मा पहले फार्जी मुकद्मा चलाया तिरफतार तक नहीं क्या ना होने दिया और आगया देख इस मुल्कें के अ ना कोई किसी ने सदा दी है, ना उस पर कोई अपना फूंगी उठाई जा रही है, क्या वहां तक पहुंचते हुए पर जलते हैं, क्या है, कुछ पताएं ना, यह डबल स्टैटिक्स कहां तक चलें गई हैं, आज सबसे बड़े मुझरम हम बने हुए हैं, जरता नहीं हुए ह तो क्या पार्टी लेवल पे उनको उनके खलाब को कारवाई की जा रही है, या उनको दुबारा री इंगेज कर नहीं कुछ की जा रही है, खुल कार दो पाएं, जो आई निसार साब की बात पे नवाज श्रीफ साब सिर्फ मुस्कुराते हैं, हारु नशीद साब, सारे त है, वो आज अवाम का केस लड़े लोदरा के अलेक्शन में जीत की सुरुत में, जीत गए हैं, नवाज श्रीफ का साब का, उसमें अमल दखल है नहीं है, वहाँ सेतर वीचत लोग टेलिवीए नहीं नहीं देखते हैं, जलसा हैं और नहीं किया हैं, कंपेंड जाके की नही एवरिबरिड़ नोज उसको ड्वीचत लोगज गृूपिंग हैं, उसमें जहांगीर तरीन तो लोगटा में रहते ही नहीं हैं, बटल्ल बहुत कम कहीं जाते हैं, नहीं उनके साफ़जादे महां रहते हैं, उनके साफ़जादे अक्सफर्ड में पढ़ रहते हैं, जाधर आदमी है, इसके बावजूद पिछली दफ़ा उसने हरा दिया था, लोकल जो गुरूपस हैं, उसके नाम सब आज अखबारा में छपे हुए हैं, उसका चर्चा हो रहा है, वो जहांगीर तरीन से खौफजदा हो गए, और शेबाज शरीफ साफ तो नफरत करते हैं त करदे माफ करें, मुकदमें पर कोई नहीं दाएर करते हैं, अगर करदे माफ करें तो मुकदमें करें, हकूमत उनकी है, वकील उनकी है, सरमायन करें, शेबाज शरीफ ने, बहुत टेक्टफुली ये इलेक्शन लड़ा, हम्जा भी अब एक्सपर्ट बन गए हैं, ये भी इलेक्शन जीतने के, पैसे भेजे खूब टका के, और पैसें की क्या कमी है नून लिक को, सारी इकश्राफिये इनके साथ है, दो चार अरव रुपए भी चाहिए होते हैं, तो बहाँ तो खेर इतने चाहिए भी नहीं थे, आच्छा और लोकल ग्रुप्स ने सोचे हैं, ज मुद रुमाई ज्यादा की, जलसे ज्यादा की है, तहरीक इनसाफ का मजज ये शोर शरावा बहुत करती है, आठ साल हो गए, जब से मैं तहरीक इनसाफ के लोगों ने जब भी पूछा, तो उनसे काब डोर टो डोर कमपेंड होटी है, तैया ब रुदवान का जो बेज़ा फर्मा रहे हैं, लेकिन आपको ये लगता के नमाज शरीव साब का ये बियानिया भी सभी थाबित हो रहा है कि अदालत से नाएल होने के बाजूद वो जीत रहें, अवाम में जीत रहें, पजीराई हो रही है, अवाम महर सब्त कर रहें, उनकी जीत पे नाहलिभ करते हैं खुद नवाज शरीफ को बीस साल हो गए थे तो क्या उसने इलेक्शन नहीं जीत लिया था दोजार आट का बेश्मार जजबाती फैक्टर होते हैं बे नजीर नजीर शायबा जो हैंने मुकमल करने नजरबा जीर नजीर शायबा की डेथ हो गई बड़ी अलमनाक और उसका रद्धे अमल हो गया और वो जीत गई अब उनको तीन हजार वोट मिलते हैं सिर्फ करफशन तो बज़े नहीं परफार्म करना भी एक चीज़ होती है एक क्याता हूं तारीक इनसाफ की सारी खामियां क्या हैं और क्या प्लैनिक उने चाहिए और मुझे से दस गुना बहतर बहुत से और लग सकते हैं भाई ये शोर शराबे के लोग हैं इनको इसको पार्टी बनाना पड़ेगा नहीं बनाएंगे तो हारेंगे वो दूसरी बात ह मगर इसे मुकदमा कैसे सचा हो गया ये कैसे थाबत हो गया इस मुकदमे से इस से इलेक्शन से कि इन्होंने मनी लांडरिंग ने किया ये कैसे थाबत हो गया कि इन्होंने कभी बद्यानती ने किया क्या बचगाना बाते हैं और क्या मैं इस सखत लफ़ इस्तमाल करने चाह चलिए sir, लवज़ णाइब समर्वाद में बड़ा अफ्सोस हो आपकी चिकल्स पर कैसा फिल कर रहे हैं? अफ्सोस ही फिल कर रहे हैं जिस तरह से आपको अफ्सोस हो adjusting में फैक enclosedbafsuस हो ये इस बुरियाद पर ये कहना कितरा जायज है कि ये एक अलेक्शन जो है जो नवाश्री साफर बारे उसे सुप्रीम कोड के फैसले को इखलाकी सियासी इंतखाबी लिहासे रद कर दी है तेके पहली बात तो ये है कि हमारी एक्सपेक्टेशन के मताबिक नतीजा नहीं आया जो हम सोच रहे थे वैसा नतीजा नहीं आया तो जाहर है कि इसमें अब तज्जिय कई भी हो सकते हैं हारुन रशीद साब ने कुछ जो है वो तज्जिय किया है कोई और तज्जिय होंगे लेकिन वो कहते हैं कि success is many fathers and failure is orphan तो जब आफार जाते हैं तो बड़े hindsight में और तज्जिय भी आ जाते हैं लेकिन देखा जाए तो हमारी expectations के मताबिक नतीजा नहीं आया ट्रेंड्स के मताबिक नतीजा आया त्रेंड्स क्या है खैबर पक्तौनखा में PTI की जो लोग होते है जिggते हैं सिंद में PPS PARTY के लोग जिखते हैं पंजब में जो जिम्नी आलेकशं का हुआ था हैं पंजाब की तो हुआ है तुमः तर्टरेंड्स के मच्से नहीं बनाते हैं यहां पे जिस तरह से हारून रशीद साब ने बिलकुल दुरुस्त का, अकबाल शाह साब का और अबदर रह्मान कांजू साब का, वहां पर पिछली दफ़ा पीटी आई, पीपल्स पार्टी, पीमलन तीनों मिदवारों को हरा के पूरा डिस्टिक वो जीते, इस बार वहां पे वो जो है, वो दुबारा जीत गए हैं, सो स्यास्त एक बहते दरिया की तरह है, जब दरिया से पानी नीचे से गुजर जाता है, रोज नई सुबा होती है, नया इवेंट होती है, नई चीज़ें आती हैं, ये कॉंक्लूड करना, कि चूंके अकबाल शाह साब लोदरा म चूरी किया, अपने बच्चों के नाम पे सोला कंपनीज बनाई, उनके नाम पे प्रॉपटीज की देए, तो फिर इन चार्जिस की तो कोई हैसित अवाम में नी रही है, पहली बात तो यह है, ये बड़ी अनफॉचनेट आपने बात की है, चूंके ये सारा काम सिर्फ अल का उनफॉचनेट तिंकिंग है, क्योंकि आपको आप एलेक्शन के लिए ये ये नहीं करने, अगर आप पाकिसान को एक आगे लेके जाना चाहते हैं, तो आपको, बगए एलेक्शन किस्ता करेंगे, आप एलेक्ट होंगे तो लोगों खित्मत करेंगे ना, पॉलिसी हमारा काम है लोगों तक अपना पेगाम पहुंचाना, हमारा काम है लोगों को बताना कि ये चोड़ा है, बसाल के लिए आप नून लीग के अपने M.N.A. से जावाफ़ रेकॉर्ड पूछ ले, और उनसे कहें, नवाज श्रीफ साब ने ये सब कुछ किया है, हर आदमी कहे जीते हैं, पिर पैसे कमाएं, इंस्टूशन को इस्तमाल करें और आप एक सरकल में भूमते जा रहे हैं, ये हो रहा है, हम इस सरकल को तोड़ना चारहे हैं, तोड सके, मेरा ये ख्याल है, एक आदमी इलेक्शन से फरक नी पड़ेगा, हमने काफी हद तक तोड़ दिया है, बाकी इन्शालला ताला ये दो खफ़ते में नवाज शरी, पी-म-ल-N का जो मस्तक्बिल है, तो एम-के-म से ज़्यदा मुक्तलिफ नहीं है, जो कराची में एम-के-म के साथ हो रही है, पी-म-ल-N के साथ एक्जेक्लि यही होगी, आप इनके जरा नीचे से कार्पिट निक पाची में नवाज शरी तो कभी नहीं है, फवाज साथ नाहिल होने के बावजूद जब जलसे करते हैं तो निकले तो नहीं है, ल्दाव साथ तो चलो लंडन से बाइकाट हो गया लो, उका पुरा, यह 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 तो मवजूद है इस तजिए से मैं आपसे इतली इतफाक नह करता है, आप तो साथ इतफाक ही नहीं कर रहे है, जब हार गए, सवाए आपके पहले लाइन के जो आपने अफोस किया जो, बात यह है कि बैंगलोर में क्रिकट नाच हो रहा है, ल्बी डबली हो गया है, बैट्समैन, अमपायर को क्राउड को देखके फैसला करना चाहिए या रूल्स और रेगुलेशन पर करना चाहिए, या रूल्स और रेगुलेशन फालो नहीं करेगा, तो खेल ही नहीं होगा, तो जम्हुरियत जो है, खेल से आउट करा दिया आप नवाज श्रीफ साब, नवाज श्रीफ साब ल्बी डबली हो चुके हैं, मिडल स्टम्प आप खुद ही मिदान में आजएं अपनी पार्टी के लिए चीज़े लेके, बहुत मुबारिक हो आपको, कि आप अलेक्शन जीतें, तो ये अलेक्शन जीतने के फॉरन बार नवाज श्रीफ साब के दिल और द्वाज में क्या समाईी, कि उन्हों ने ये कहा कि जनाम जो मै मैंने गुफदगू सुनी है, फवाद मेरा भाई है, और माशाला इसको एक बड़ा हुनर आता है, कि हर चीज़ में से जवाज तलाश कर लेना, और आज़समी खार में से भी एक जवाज तलाश करने की कोशिश की है, मैं तो वाकि इनको दाद भी दूँगा इस बात की, कि यह दूसरी बात दें को ही पसंद आई है प्रोग्राम में, यह आप दाद दे रहें, जी, मैं दाद दे रहा हूँ कि एक इन्तहा होती है, लेकिन मैं इसको, इसकी तारीफ यह करता हूँ कि अच्छा स्पोक्स परसन है, लेकिन जो पीटी आए का किया धरा है, या जो अलेक का हारना इस तरह हुआ है वहाँ पे, कि वहाँ पे लोग पीटी आए की गाड़ियों में आए हैं, पीटी आए के खाने खाए हैं, और शेर पे ठपा लगा के चले गए हैं, अब मुझे यह बता है कि एक ऐसा हलका जहां पे पीटी आए की एक्सिरियत हो, और बेटा, बेट नवाजशार साब जो एक इनताई शरीफ आदमी है, ठीक है प्लिटिकल अरीना में, लेकिन कांजू साब की सियासत वाकिवाँ पे एक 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 थियत रखती है, लेकिन मुझे भाई, हमारा जो आधा पैनल उसकी, हारुन साब कि यह कोई सेटिफिकेट नहीं है, कि एक क्रिम अरान साब एक बड़ी मशूर कावत है अंग्रेजी के, कि एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, अब मैं आपको एक चीज वाज़ा करके बताता चल रहा हूँ, और ये दो जार अठारा का एलेक्शन करीब है, ये जितने भी लोग हैं जो ये बाते करते हैं, आप ये द सीटे मिल जेंगे आपको सेलेक्शन में, मुसल भाई, क्या सोचा है, क्या अंदाना है, क्ती सीटे मिल जेंगी सेलेक्शन में? तेखें, मैं पहले दिन से एक बात, पहला जलसा मिया नवाज शडीफ साब ने, इसका जो शुरुवात थी, वो मेरे हलके से हुई थी, कोर्ट मोमिन्स से, और पहला जलसा जो था, वो मैंने कराया था पंजाब में, क्या बात? तो जालो, और उस जलसे के बाद, मैं आपको, मैं जलसे में जो मैंने हवाम का जजबा देखा था, कितनी सीटे ए, और शेरिब का इसके फॉररन बात उन बताया, कि ये जो जजबा ये आवाम का अधना बेमेसा जांगा जजबार है, और पर सबस्कुनम्त में जाएंगे। इस सरियत लेने के फॉरण बात जो है आप विर सुने में आया कि जजिस की ऐसी तैसी करने वरे रूल्स ला रहे हैं फॉजियों को चेड़ेंगे जन्रेलों को चेड़ेंगे यह सब कुछ करने का प्लान है पुरा पका पका अनून लीका ऐसा ही है भाई देखें आयन और कानून के बीच में एक सेपरेशन आफ पावर का का कॉनसेप्ट है सेपरेशन आफ पावर का कॉनसेप्ट हम इंप्लिमेंट करेंगे चाए उससे किसी को खुशी हो या उसके अंदर यह भी होगा जजिस को पारलिमानी कमीटी के साब पेश रहा पड़ेगा जवाब दही के लिए ऐसा है ना ये ड्राफ तो हो रहा ना बिल देखें जाए जो भी हो पाकिस्तान की अवांग जो है उसका जो सबसे ज़्यादा जो इक्तियार है वो जमूरियत और वो जमूरी अदारों के पास है मैं आतर हो फबाद साब और साब के पास मेरी एक बास स जो भी पुछ जो ये होगा वो गएगा शायद ऐसा होगा आप क्यों शायद कह रहे है आप तो बताए हो रहा है ऐसा खुलके बास करें यहार क्या मसल़ा है नहीं मैं बड़ा एक वाज़िया बात बता रहा हूँ कि हमारी हकूमत बनाने का जो मकसद होगा अगला अलेक्शन जीतना यह दो ताइक सिरियत लेना उसके बास हमें एक चीज़ वाज़िया करेंगी अगर आप लोगतरा के प्रज़िशन नहीं यह जीत गए और जज़िस जाये ज़जिस की तायनाती के तरिका कार में तब्दीली की जरूरत है, बिलकल जरूरत है, ज़जिस की ट्रांसपिरेंसिया उनकी अपॉट्मेंट्मेंस में, बिलकल आनी चाहिए, लेकिन यहां पर तो मसला यह है कि साड़े चार साल आप वह्तान पूझतर्ध दें तो बहुत बड़े जजज हैं अगर वो पैनामा पेपर का फैसला दे तो उन से कंटर॑र्वर्शल जजजी कोई नहीं हैờं। मरजी का बैंच बना दें तो बिल्कुल सही हैं अगर चीफ जेस्टेस साब ये कर दें तो उन नसे बुरा कोई नहीं है ये तेखे ना लोग जो ये होता था पहले होता था जब सिर्फ एक एक अख़बार चपती थी और अगले दिन आके कह देते थे मैंने का ही नहीं अब प्रॉब्लम ये टेलिवियन है ये जान चोड़ते हैं ले जी साजी साब के बाद चलते है कामराण साब एक बात करना चाहूंगा जी जी फरमाईए जी जी मैं ये बात करना चाहूंगा देखे हमारा इस बात में कोई जो बाते फवाद ने की हमें उसे कोई इकतलाफ नहीं हमें सिर्फ इस चीज़ से इकतलाफ है के कानून सब के लिए बराबर होना चाहिए अगर नवाज शरीफ को अकामा की बन्याद पर निकाला गया तो इमरान खान साब को भी मिस डेकलरेशन में निकाला जाना चाहिए था उनका केस अलेक्शन के अलेक्शन अपकस्तान फ़ास नहीं भी ना चाहिए था अभी अफसोस की है फवास साब से अलेक्शन हरने का अभी आपसे भी अफसोस करता तब हो है मेरा मैं उसे भूआ क्या यـ बिसमिल्ल्हिर रभाँ बिसमिल्ल्ल्हिर रभाँ से पहले आपके प्रोग्राम में मौजिओ तमाम हादरे निकाले को Frankreich मीदिद की और पाकिस्ट पंजाब में जो मौझूद आलेक्शन हैं इस हुआरे से लोग अपने कमेंट जिए आप कमेंट कर दें इस हुआरे से मैं दो तीन अलफाज बोलूँगा मिसाल के तौर पर फवाद ने बोला कि जिस तरह से अलता हुसाइन उम्कैम से निकल कर दोन का حाल ब्रौँ गया बिल्कू नहीं जो लोग दिलों में रहते हैं ने के आने जाने से कुछ ने ही फर्थ पड्रटता और ये दिलों के साध़ी होता है पॉलिटिक्स दिलों के साध़ी होती है ने आपकशन के दौर पर उसकी उसकी बुनियादी वजा ये है कि पी टी आई ने सिर्फ अब तक इल्जाम तराशियां की हैं बाते की हैं धरने दिये हैं अभी अफ़ाबात किया रहे हैं कि पार्लिमंट को मजबूत होना चाहिए जब पार्लिमंट पे हमला करेंगे आईन को गाली देंगे तो पार्ल में और कॉल ओफेर में तसाद नहीं होना चाहिए अच्छा दूसरा यहां तक मेरी नाकिस बालों बाता है जब इलताव हुसायन साब बाई सगस को पाकिस्टान को गालिया दी नासूर कहा तो आप लोगों ने तो कहा था हमने को दिल से भी निकाल दिया दमाग से भी निका तो आप आज दुबारा कहरें कि वो पाकिस्तान हमारे दिल में नी बात पर कहा रहा हूं कि इनों आगा कि कोई लिडर निकार निकार इंकि बात छोड़ थे मैं पूसरो कि आप बिलकुल नहीं मैं आप सदरह से जिस तरह से सुनें ना जिस तरह से अलता हसान दिलों पर राज करते थे आज फारुक सतार्व राज कर रहे हैं एम के हम राज कर रही हैं मौजूद हैं मौले थो यह वाज़रश मौजूद है किसी कεν जमीन बड़ी मकथी बाथ की रहा है। मैं सिर्फ एक खाल र一点 दिल में बस्तें मैं صुटै के दिलों मैं क्या मैं कहारू ना मैं क्या रहूं आघर ओं कि बिल्कुल रहनुमात है नहां है अब फारु सतार भाई हैं एम क्या में दिलों में बसते हैं ना कहने का मतलब यह है कहने का मखसद यह था कि इम्राण खान तो ग्राउन पर मौझूद है ग्राउन जल्से कर रहे हैं इसामात लगा रहे हैं लेकिन काम्याफ नहीं हो नहीं आपके कुश्चन मारक है मेरे खा लगा बाई वो दिल में रखे रहे हैं इसके अलावा लीडर तो थे ना हमारे कोई बुरा तो नहीं कह सकते हैं तो सीधी बात यह अच्छा इसके अलावा देखें यार वो पाकिस्तानों गालियां दे रहे हैं आप हद यार साजित भाई वैसे कमाल बात है आप क्यों मेरे जबाकिन की बात ही है आतो पाकिसदान के पार्लिमेंटेरियन हैं आप पाकिसदान का कानौर है आप पाकिसदान के जस्तूर के पांद है मेरे बाद को आफ और आ पे पर किस तरह के अजिस दिल बुल you a बाय आप तो एक लिवाद ही बार करें काश के काशließen काश हो वाद इतनी मेनस से काम इतनी पी vår याई के लिए कर लिए गलते सिर्फ चर्म जबानी से नवाज्या दिए पर भाहर देहि। अच्छा अच्छा के कसीदा पड़ें और अपने भाई जो हैं वो इमरान खान का कसीदा पड़ें यार ये सियासत का तज़िया इस तरह होता है और कोई खुदा के बंदो और अपनी पार्टियों पर भी बात करना सेखो और मरके तुमने इमरान खान को और नमाज शरीव को और अलताव सहन को जवाब देना है खुदा को कोई जवाब नहीं देना आदमी का कोई जमीर होता है यार हाथ हो गई यार वो उसके कसीदे पड़ रहा है उसके कसीदे पड़ रहा है उसके और ये तजजिये होते हैं ये पालिटिक्स होती है में नो दैमें बैलेंस करने वाज़ पाहरा है आरुम सrí भी साथी गलती भी कर सकते है ना इया माशरे इस तो नहीं ठीक होते यहां ऑँ ठीक करें उनकी तराइफ करें तरहें रही टीक होघी तो से घिप रपाइए आपने अपनी बात तो कर दी बहरार बेरे सार का जवाब ने दिया मैं एक बार पूछ लेते हो और आपका मूड है जवाब दे दे मैंने कहा कि ये लोग जो लीडर दिलों में बस जाते हैं उको नकाला मुश्किल होता है खुआ कोट के जरीए नौाज शरीफ निकल जाए या ल्दाव हुसारी ऋनके गुंगा रही है तो अब इस पे क्या किया जए अच्छे. goofy ये सवाल नहीं है नौज स्वाल नहीं है कामरान भाई, बात यहां एक एक आदमी वोट ज़्यादा ले सकता। मसलर ना возь squirm Chili ऑज ज्यादा वोट ले सकते हैं बरकुल ठीक अल्ताव हुसैन कल ज्यादा वोट ले सकते थे लेकिन उने वोटरों ने तो नहीं मस्तरित किया कराची के उने उनकी हरकतों ने मस्तरित किया नवाँ श ज्यादि ना ना वाद वे नीने में इस्प्रेन में खिलाक करना चारा है। जी साइड वई क्या किया रहा है। हमने बड़ा जटका लगा है। क्योंकि हम तो सोच रहते हैं फारुक सतार साथ ने बार बार गा कि अताफ हुसाइन साथ से मारा कोई तालूक ही नहीं अब इस साज़त साथ ने में बताया है। साइड साथ मुझे आप एक साथ जवाब दें। आपकी पार्टी तो खताब होगी ना अब फारुक सतार साथ के पीछे तो कोई भी नहीं है। सवाए आपकी और फिंचर और लोग जी। बहादरबाद लेवड़ा। मेरा फावासे सवाल है कि कल तक परवेज मुझे गुन गाते थे। आप गुन नहीं गाते हैं आप जो तराने गाते हैं। साज़त भाई क्या होगी आपको अच्छा कल तक वो थे पीपस पार्टी के साथ। कल तक वो मुझे वो तो आपकी पुदिशिन नी थी आप भी हमके उनके साथ थे। मुझे थे। कल तक लीडर अलताव साथ नहीं थे। लेकिन इलताव हुसें ने जब पाकिस्तान को गालिया निकाले गा तो फिर भी आप उसके साथ खड़े हैं। आपने तो हमें ये बताव हुसें नफ़ी आपके दिल में बसते हैं। जबके इलताव हुसें पाकिस्तान के इस वक्तदार हैं। पाकिस्तान को गालिया दे रहा हुए तो आपके दिल में बसता है। ये प्रॉब्लम है। पाकिस्तान आर्मी गिस्ताद आप करते हो फववाद तो आपका लीडर तो नहीं करता है। पाकिस्तान आर्मी थो खराब करने के मतले के वो खटदार नहीं करने के हो थेँआ। वई बसते हैं। कि इसे आएं पर हम लेखे हैं और चोड़े ल्दाव साहिए ना मुझे फवाद चौदरी साहब की कुछ समझ आ सकी है अब मेरी पुझारी सुने इनको छोड़े आप लेकि मेरी बात सुने मैंने हरुन साहब की बात का जवाद का जवाद दे रहा हूँ के वतो इज़ो मनतशा वतो जिलो मनतशा जिसको अल्ला इज़त देता है हरुन साहब ना उसे आप इज़त ले सकते ना मैं ले सकता हूँ और जिसको अल्ला जिल्लत दे उसको चाहे मैं जि अच्छी रे रेसाले अख्वार में पढ़े हैं। हारुन साब आपका दिल करता है कि हम सुबह आपका कॉलम पढ़के आ जाए करें और मैं कभी भी नहीं करूंगा क्यूंके मेरी तो अपनी सियासत है और दूसरी बात यह है कि आप मुझे ये बताएं आप हमें सियासत बता रहे हैं आपका माना तज्जिया बेतर होगा कभी आपने BD का अलेक्षन भी लड़ा है बीड़ी का छोड़गें आपने वाड का भी लड़ा है आप मुझे सियासत की पर लक्षन रूँ दें ये जब कि रहे हैं आपके अभी ते आप तीजी पे बैटके तजिया कर लें आप अखबार के कालम लिखें लेकिन जिस ड्राइंग रूम में बैटके आप अवाम से कोई राप तरही है आपने कभी कालम लिखा है अवाम की जो नब्स है ना उसके अवाम लोगों की अंगली होती है और मुझे बताओ तुमने कभी कालम लिखा है आपके सोच रही है आपके सोच ने से कर अवाम को समझा जाती है तो पिछे कितना अरसा कितने साल से आप को में टॉक शोज में देख रहा हूं कि आप रोज नवाज शरी पे तनकीद करते हैं क्या आपकी तनकीद से किसी बंदेरे मतासर होके थोड़ी सी राए भी ने बदली है एक बंदेरे भी आपकी तनकीद से आपके कौनमों से मतासर होके थोड़ी सी राए भी ने बदली आप इसका मंज़डिघे है आपका सियासी तरथिए गलत है नवाज श्री की सियासत बिलकुल दोस्त है तो आप हमें सियासत पूप लेक्षिन ना दें बच्छार को यह साराँ था है उर्हाज़त कhis क्य आपको पतार साफत कर देदे आपकी इखलाकियात का यहां से अंदाजा होता है कि आपको मैं मुखादब हो रहा हूं आप करके आप मुझे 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 पाकिस्तानी कौम देख रहा हूं अपकी झाण देख रहा हूं अचा जै बात यह है मैं आप लोगों से बात बोदस्ते एतराम एक रुक्वेस्ट करना चाहरा हूं ये इतनी जिर्ल कदर शक्सियाद, हज़र्द मुसा अलिए सलम, खुलफे राजदीन, इनका मवाजना ये जो हमारे सामने के पॉलिटिशन से ना किया करें, को मवाजना बनता है नहीं जनाम मैं, तो परिशान हूँ ये ना किया करें, ये बहुत गल्त बात है, क्योंकि आपक हमें भी पता ही नहीं है ना अमारत के क्या और श outlines है ना खिलाफत के क्या थिए आउखल है, बैसिक असूलों पर हमारा कोई एक लीटर पुरा नियु दरता जिसने एकि इक ब्रेक लेख. तो आप पहुंच जाते हैं हम पहुंच जाते हैं मुसा तक तो मुसिल भाई मैं आप से रिक्वेस्ट करूंगा हमें मिसाल वो देनी चाहिए जो डेजिस्ट हो जाए छोड़े हैं उन मिसालों में देना में क्या रखा है ब्रेक वापिस हो और फवाद साब का फ्यू बढ़ा जो हरुर रशीर साब कह रहे थे वो बिल्कुल सही है गलतियां जो होती हैं उनको एकनॉलिज भी करना चाहिए और ये भी नहीं है कि इमरान खान कोई गलती नहीं कर सकते या बाकी लीडर जो है वो कोई गलती नहीं कर सकते उन गलतियों को मानना भी चाहिए उन गलतियों स जलसे के बाद अगर आपको पता है वो नहीं होता है अच्छा वो जो आदमी इतने प्रेशर में गेम में क्रिकट खेल चुका हो इतना बड़ा कपान रह चुका हो वर्ल्ड कप जटा चुका हो इतने इतने इस्ट्रेस मुम्में उसको यह चीज़ नहीं अब मैं स्वार कर लो, बाद कम्लीट हो गई, अब मैं यह आप से पूछना चाहरा था, कि तरीन साथ इन होना चाहरा थे परे बेटे के थूरू, अब तो बिल्कुल चेप्टर क्लोस तो पार्टी जलासों में भी निया करेंगे, यह आएंगे, उनकी क्या पोजिशन है आजक पार्लिमेंट के साथ लोग जो होते हैं, इन होते हैं, यहां पे तो साजद भाई ने एक ऐसा इलताव हुसायन के इसकी को रेलिवेंस वो करें हमारे धिल में रहा है, और भाईयों की जान चोड़ दें, यार इलताव हुसायन के और साजद भाई की घलती से मुछनी कि आप चान भी पकड़ जो पिया, यहां पार लिवेंस बनाएंगे, पार्टी में उनकी रेलिवेंस होगी, जानगीर तरीन साथ जो है, वो सबसे रेलिवेंट हैं और रहेंगे, यहां यहां यार यहार यह डबस ट्रेंड़ है, मैंने इमरान साथ लास तरेम पूछा हैं गोल कर सवार का जवाब के लधा शरीफ जफारीड होएं तो आपने का जी पार्टी की प्राइटिशिकक उसकरी मिलेगी अब तरेहन साब जफारीग होएं तो आप पार्टी जिनास होने comment was व्हें इस ते जॉलें साब अच्छा देखें कामराण, मैं देखें कामराण, मसला ही कि पाकिस्टान के, फिर मैं एक बात होंगा मेरे वर्ट्स पे गोर कीजेगा, अलताव भाई कहते थे, M.K.M. कहती है और फारुसतार भाई कहते हैं कि पाकिस्टान के अंदर जो फ्यूडल सिस्टम है, जो जागरदा वडेराना, वडेराना, सर्दारान निजाम है, इस सिस्टम के जाए तो ऐसी लोग आएंगे, बिसाद के तोर पर इम्राण खान ने बड़े बड़े तारुसतार भाई की हकायात की किदाब दो पब्लिश करें, अच्छा में एक सवार का जवाब ने यार, छोड़े लड़ सवाल, साजаст बाई, रेल्वन्ट सवाल, मैं क्यारों कहते थे, जुह और कहते थे, यार, सुने ना मेरे बड़े, कहते हैं, और ते थे, वह झाल दे मै यार, मेरे बात को सुम्झें, आपकी बात खतरनाक हदों पे जा रही है आपके पले खिलाफ जारिय या वोटर्स के, ऐ प्षारों कहते थे और MकM कहते है और फदरुक सब्सक्राइब ने जाए है ने जाए हैं जाए है और फदरुक सब्सक्राइब दो रहे हैं लिए जाए हैं प्षारे सारे MNA और MPS 35 अला का शुकर है सब खड़े हैं एंक के कारपान गोश्टा दो दिन पहले फारुसतार बेगे इस्तिमा किया था बहुत बड़ा प्याएब बड़ी तादाद में लोग आए था ठीक है पॉइंट आगे आपका जी हरुआ हरुन साब आपका आज का कॉ अब मुझे आप यह बता दीजिए सर के ये लोग तो सब जिन्दा है अभी थाबत हो गया ना जी बेल्कुल हो गया साबट हो गया ना जी अभी साजित भाई कुफ्टू हो साबट हो गया अभी ये अलताब जहन की वकालत करेंगे और इनमें फटकार पड़े ही लिए लग लानताया बाटाया बताया है अब मैं आज कराची आ रहा हु यार पड़त की बता रहा है मुझे अच्छी तरहा है मैं अच्छी तरहा है देखें जी मैं एक बात कर दूं कि पाकिस्तान की जो स्यासत है इसकी जो लैंडसकेप है वो ब्लक्und बदल गई है और इस स्यासत के बीच में अब जो स्यासत के बीच में मुनाफ़कत है उसका अलिमेट जब खतम हो गया है तो चौरी निसार मुनाफिक है खुराना खासता आपके निस्दीख तो बिल्कुल सही और नेक नीती के साथ करेंगे तो सियासत आगे चलेगी सियासत अबादत है लेकिन अगर आपकी पार्टी में सबसे साफ दरोग आदमी चौरी निसार है जो मुँपे बात करता है लीडर्शिप के तो आपको उसकी कदर करनी चाहिए उनकी देखें हम सारे मुँपे बात करने वाले हैं ले निसार सारे नहीं है मुझे आपका नहीं बता रहे कि सारे नहीं है बात सुनी भी जाती है बात सुनी भी जाती है बात पर मश्राइट ये वक्त हो गया है आज के प्रोग्राम का इविक खतम हम बात करें थे पाकिस्तान के मुस्तक्बिल के मनजर नामे पे ऑज जिशन में लोग्रा के लेक्शन पे और होंके नजदेक अद्रिया मुखालि बियानियसा उनुका हिट हो गया है वो सही थापित हुँ और उक के नाहिले का उन्हारा 12.18 का लेक्शन बताएगा के janवाराशन सही कर welche ये और जो जीद गए, कल तक लिए जादब जादब